आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं native ads की। Native ads क्या है, कौन सा प्लेटफॉर्म बेस्ट है native ads के लिए, और हमें प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन के साथ हम आपको बताएंगे नेटिव एड कैसे रन करनी है। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक बार हमारा अर्निंग प्रूफ देख लें। हम बाकायदा अर्निंग प्रूफ को रिफ्रेश करके आपको बताएंगे। देखो ये जो अर्निंग है ये हमारी गूगल वीडियो एड से आई थी, जो वीडियो एड की कल मैंने वीडियो बनाई थी उससे आई थी। आई बटन में उसकी मैं लिंक दे दूंगा, तो आप वीडियो एड भी देख सकते हो, उससे भी बहुत अच्छी अर्निंग आती है। और ये जो नीचे वाली अर्निंग देख रहे हो ये native ads और गूगल सर्च एड से आई है। सो नेटिव एड कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक बार मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ, then आपको सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। आप मेरा माउस का कर्सर देख सकते हैं। सो ये मैंने इसको रिफ्रेश कर दिया है, मैं एक बार और रिफ्रेश कर देता हूँ। सो मैंने इसको 2 टाइम्स रिफ्रेश कर दिया है। सो जैसा कि आप देख सकते हो मैंने 2 टाइम्स इसको रिफ्रेश कर दिया है और आप यहाँ पे अभी अर्निंग प्रूफ देख लें, सेम है। आप कहें तो मैं फिर से एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ एंड then आप हमारे अर्निंग प्रूफ देख सकते हैं, बाकायदा सारे कुछ सेम है। सो अर्निंग प्रूफ देखने के बाद अब हम आ जाते हैं गूगल पे, और गूगल पे हम बात करते हैं native ads क्या है और ये देखने में कैसी शो होती है। देखो बहुत सारे लोगों ने native ads आज के पहले बहुत सारी बात देखी होंगी, लेकिन आपको ये पता नहीं होगा ये किस टाइप की एड है। अभी मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ बताता हूँ। जैसे एक एग्जाम्पल लेता हूँ आज तक का या फिर किसी भी न्यूज वेबसाइट का जिन पे नेटिव एड रन होती है। देखो आज तक पे हम दिखाते हैं कैसी दिखती है नेटिव एड। आपने ऐसी एड बहुत सारी बार देखी होंगी बट कभी ध्यान नहीं दिया होगा, उसको बोलते हैं नेटिव एड। अभी दिखाते हैं हम आपको। ऐसी बहुत सारी एड देखी होंगी बहुत सारे प्लेटफॉर्म पे जिसमें एक इमेज शो होती है और स्पॉन्सर्ड लिखा हुआ रहता है। अब बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्या ये गूगल डिस्प्ले एड है? नहीं, ये है नेटिव एड है। और ये किसके थ्रू स्पॉन्सर हो रही है देख सकते हो, ये यहाँ पे लिखा भी हुआ है TABOOLA Taboola, और यहाँ पे लिखा हुआ है Dell sponsored, term life insurance like sponsored, यहाँ पे स्पॉन्सर्ड लिखा हुआ है। तो ये सारी स्पॉन्सर्ड नेटिव ads हैं। और लाइक नेटिव एड से कन्वर्जन भी बहुत अच्छा मिलता है क्योंकि नेटिव एड में भी हम बहुत अच्छी इमेज दे देते हैं, उसके साथ साथ लाइक हम लाइक हेडलाइन और टाइटल अच्छा दे देते हैं, इससे क्लिक्स बहुत अच्छे मिलते हैं क्योंकि native ad as a post work करती है किसी भी न्यूज़ वेबसाइट पे। और अगर हम यूएस की न्यूज़ वेबसाइट या यूएस के कुछ ऐसी वेबसाइट जो नेटिव एड को लाइक अप्रूव करने का मौका देती है उन पर ऐसी एड चलाते हैं, then believe me बहुत अच्छा कन्वर्जन मिलता है। अब बात करते हैं native ads, तो आपको क्लियर हो गया होगा native ads होती क्या है। बात करते हैं कि how to run native ads और कौन सा ऐसा प्लेटफॉर्म है जो native ads के लिए बहुत बेस्ट है। तो उसके लिए मैं आपको एक प्लेटफॉर्म सजेस्ट करता हूं, आउटब्रेन। आउटब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां से आप इजीली नेटिव एड रन कर सकते हैं, इजीली अकाउंट बना सकते हैं और अप्रूवल भी जल्दी मिल जाता है। सो चलते हैं गूगल में, बताते हैं आउटब्रेन क्या है और कैसे नेटिव एड यहाँ पे रन करनी है।
सो हम आउटब्रेन पर आ चुके हैं। आउटब्रेन पर आने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये आउटब्रेन के कुछ आउटब्रेन की कुछ रिकमेंड टेक्नोलॉजी है, CNN, the Washington Post, MSN और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पर ये नेटिव ads रन करते हैं। अब सबसे पहले बताते हैं कैसे इस पे अकाउंट बनाना है और कैसे सब कुछ करना है। तो यहाँ पर आना है, यहाँ पर आना है, यहाँ पर आने के बाद यहाँ पे एक देखो लॉगिन का मिलेगा, रजिस्टर का मिलेगा। अभी मैंने जस्ट वीडियो बनाने के लिए इस वाले आईडी से अभी लाइक रजिस्टर किया हुआ है। आपको सिंपली रजिस्टर पे क्लिक करना है, छोटी मोटी इंफॉर्मेशन फिल कर देना है। अभी मैं इसको करता हूं लॉगिन। सो गाइस मैंने नेटिव एड का प्लेटफॉर्म जो आउटब्रेन है उसको लॉगिन कर लिया है। अब हम बताएंगे step by step कैसे आपको नेटिव एड रन करनी है। एक चीज याद रखना, ये एक मेरा डेमो अकाउंट है, मैं मेन अकाउंट यहाँ पे लाइक अपना लाइक शो नहीं करूंगा, बट ये एक डेमो अकाउंट है। पूरा step by step मैं बताऊंगा कि कैसे आपको नेटिव एड रन करनी है, पूरा step by step. तो यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आपको एड कैंपेन का एक बटन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे स्टार्ट ओवर पे क्लिक करना है। मैं पूरा step by step बता रहा हूं, तो हर एक स्टेप को फॉलो करते चलें और अपनी एक सक्सेसफुली नेटिव एड रन कर लें। आप इंडिया में भी चाहते हैं एड रन करना तब भी आप कर सकते हैं। इंडिया में आपके लाइक लोकल प्रोडक्ट्स हो सकते हैं, उसके लिए भी रन कर सकते हैं, और आप इंटरनेशनली एफिलिएट प्रोडक्ट्स और clickbank के प्रोडक्ट्स को लाइक सेल करना चाहते हैं उसके लिए भी कर सकते हैं। जैसे ही आप स्टार्ट ओवर पर क्लिक करोगे आपके सामने कैंपेन का नेम आएगा। सो एक नेम दे देना। सो मैं नेम दे देता हूं, clickbank के लिए बना रहे हैं हम, सो clickbank affiliate. ऐसा नेम आप कुछ भी दे सकते हो, ऐसा कंपलसरी नहीं है कि आपको वही नेम देना है जो लाइक आपका रियल नेम है, तो आप ऐसा ये आपके लिए आप कुछ भी दे सकते हो। अब आपको किस टाइप की एड रन करनी है वो देखें। यहाँ पे आपको यहाँ पे लाइक रन करना है कन्वर्जन एड। कौन सी एड? कन्वर्जन एड, क्योंकि हम चाहते हैं एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू कन्वर्जन। आप चाहो तो ट्रैफिक एड भी रन कर सकते हो, it's also best, but अभी हम लाइक कन्वर्जन एड रन करेंगे। ठीक, कन्वर्जन सेलेक्ट करने के बाद फॉर्मेट्स आते हैं कि आप क्राउजल में लाइक अपनी पोस्ट दिखाना चाहते हो, standard is the best. आप चाहो तो और दूसरे टाइप भी ले सकते हो। सो स्टैंडर्ड मैंने लिया है, आप दूसरे ले सकते हो। अब आप किस प्लेटफॉर्म पर ऐड दिखाना चाहते हो, मुझे पता है कि डेस्कटॉप से ज़्यादा कन्वर्जन मिलता है तो मैं केवल डेस्कटॉप पर अपनी ऐड दिखाना चाहता हूं, और आप चाहो तो स्मार्टफोन, टैबलेट्स वगैरह भी यहाँ पे चूज कर सकते हो। ठीक है, कन्वर्जन बिड स्ट्रेटजी, इसको आप फुल्ली ऑटोमेटिक, और भी ऑप्शंस रहेंगे आपके, सो आप फुल्ली ऑटोमेटिक रहने देना। इससे क्या होगा, लाइक आपका पैसा जरूर स्पेंड होगा, लेकिन लाइक कन्वर्जन के चांसेस यहाँ से बढ़ जाते हैं, इसीलिए आप फुल्ली ऑटोमेटिक रहने देना। अब यहाँ पे आता है सीपीसी, कितना बेड आप लगाना चाहते हैं, तो चाहो तो इसको कम कर दो, इसको आप $20 कर दो। ये जरूर बताएगा सजेस्टेड 0 to 5, 0.5 to 1.74, लेकिन अगर आपका बजट कम है तो आप $0.20 भी इसको कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये तो सजेस्टेड है, आप चाहो तो ये भी ले सकते हो, अदरवाइज नॉर्मल 0.20 ले सकते हैं। बिड में आपको कितना बजट, डेली बजट आप स्पेंड करना चाहते हो, तो मैं चाहता हूँ $40 पर डे, तो मैंने यहाँ पे $40 पर डे लगा दिया है। अब $40 के हिसाब से यहाँ पे आपकी एड रन होगी, ठीक है। और start date like continuously run करना है अपन को, कंटिन्यूअसली, और स्टार्ट डेट नहीं सो ऐसे ही रहने देना है। और स्टार्ट टाइम आप चाहो तो चेंज कर देना, अपने अकॉर्डिंग आप चेंज कर देना टाइम, सो ये आपके ऊपर। लोकेशन पे आ जाते हैं। लोकेशन में सबसे पहले आपको यहाँ पे रखनी है यूएस। अब देखो बहुत सारे लोगों के पास लैंडिंग पेज नहीं होगा, ठीक है। सो इस ऐड को रन करने से पहले अपना एक लैंडिंग पेज बना लेना, क्योंकि एक अच्छा लैंडिंग पेज आपको सेल दिलाएगा। और कोई भी एड प्लेटफॉर्म हो, लैंडिंग पेज के बिना काम मत करना, क्योंकि अकाउंट वगैरह भी सस्पेंड हो जाता है। तो लैंडिंग पेज कैसे बनाना है, आई बटन में उसकी लिंक दे दूंगा, तो आप उस वीडियो को देखकर आराम से लैंडिंग पेज बना लेंगे, कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। अभी हम यहाँ पे लोकेशन यूएस रख रहे हैं, आप चाहो तो डिफरेंट लोकेशन भी रख सकते हो, बट मेनली अगर आपकी clickbank के प्रोडक्ट्स हैं तो यूएस में सेल होते हैं, एक से ज्यादा लोकेशन भी आप यहाँ पर रख सकते हो। एडवांस ऑडियंस टारगेटिंग को बिल्कुल अच्छे से लाइक यूज करना है। जैसे यहाँ पे अभी आप हेल्थ का प्रोडक्ट सेल कर रहे हो, हेल्थ में हम फिटनेस वाला प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, तो सारी यहाँ पे इंडस्ट्री मिल जाएंगी, तो फिटनेस को आपको चूज कर लेना है, ठीक है। फिटनेस को चूज करने के बाद लाइक कॉन्टेक्चुअल टारगेटिंग में फिर से हम यहाँ पे देखेंगे हेल्थ में हमारा फिटनेस में देख सकते हैं, हेल्थ एंड फिटनेस में हमारा है लाइक वुमेन्स हेल्थ है, और भी हमारा है वुमेन्स हेल्थ है और वेट लॉस है, ये हमारा प्रोडक्ट है, तो हम यहाँ पे चूज कर लेंगे। सो कहाँ गया, यहाँ पे रहेगा, इसमें आना है एंड वुमेन्स हेल्थ है अपना और वेट लॉस है अपना। सो अपन ने ये दो चूज कर लिया। अच्छा, ये जब आप सिलेक्ट करते चलो तो ये साइड में ये ओवरव्यू देखते चलना, पोटेंशियल रीच कितनी मिल रही है। अभी तो बहुत अच्छी दिख रही है, 1,80,000, इतने में हमारा काम हो जाएगा। अदरवाइज आप यहाँ पे इसको देख सकते हो। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हैं। अच्छा, ये डायनेमिक रीटारगेटिंग, इसको ऑफ रहने देना। डायनेमिक अगर आप ऑन कर देते हो तो आपकी थोड़ी सी रीच कम हो जाती है, तो इसको ऑफ रहने देना और इन सबको ऑफ रहने देना। आप चाहो तो MSN जो होता है इसको ऑन कर लूंगे तो माइक्रोसॉफ्ट न्यूज पे भी आपका लाइक एड दिखने लगेगा। The campaign will run on Microsoft News only. MSN on करने पर आपका जो न्यूज है माइक्रोसॉफ्ट न्यूज पर ही केवल दिखेगा। सो अभी मैं इसको ऑफ ही रहने देता हूं। एंड then यहाँ पे हम like suffix like targeting code के लिए सफिक्स ऐड करना चाहो कर सकते हो। अभी हम नेक्स्ट करते हैं। तो जैसे ही आप नेक्स्ट करोगे आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा, यहीं पर आपको अपने लैंडिंग पेज की यूआरएल डालनी है। अब लैंडिंग पेज की यूआरएल क्या होती है, आपने लैंडिंग पेज नहीं बनाया है तो बना लेना, आई बटन में लिंक दे दूंगा, क्योंकि विदाउट लैंडिंग पेज कोई भी बंदा लाइक यहाँ पर clickbank के प्रोडक्ट, Digistore24 के प्रोडक्ट या कोई भी एफिलिएट प्रोडक्ट प्रमोट नहीं करेगा। तो आप एक लैंडिंग पेज बना लेना, हमारी वीडियोस देखकर भी बना सकते हो। सो मैं आई बटन में लिंक दे दूंगा, ठीक है। एंड लैंडिंग पेज के लिए भी मैं डेमो के लिए अपनी वेबसाइट का नेम ले लेता हूँ।
लैंडिंग के लिए अभी मैंने एक डेमो के लिए एक वेबसाइट का नेम ले लिया है। अब आप चाहो तो इस लैंडिंग पेज से आपकी लैंडिंग पेज में ऑलरेडी टाइटल रहेगा, आपकी लैंडिंग पेज में ऑलरेडी इमेजेस रहेंगी, तो बस आपको इसको चेक कर देना है। सो जैसे ही चेक कर दूंगे पूरी डिटेल ऑटोमेटिक आ जाएगी वहाँ पे अपना like load image and title from URL। देखो ये अपना साइट का नेम आ गया है, तो साइट का नेम चेंज करना चाहो कर सकते हो। अभी टाइटल में होम आ गया है, तो हम इसको होम की जगह यहाँ पे एक टाइटल डाल देते हैं, लाइक यहाँ पे हमने डाल दिया है। अब ये जो ऐड होती है थोड़ी सी अट्रैक्टिव बन जाती है, इसलिए कोशिश करो native ads को बनाने की, थोड़ी सी अट्रैक्टिव दिखने लगता है। अभी लोड ले रही है इमेज, थोड़ा सा वेट करें, जैसे ही ये लोड ले लेती है then हम आगे डिस्कस करते हैं। ये देखो ये इसने नो लोड ले लिया और ये इमेज अपनी शो होने लगी है। इमेज का फॉर्मेट वगैरह भी आ रहा है, तो हम इसको चेंज कर देते हैं फॉर्मेट को, लाइक ब्लर पैडिंग, ठीक है, ऐसे ही रहने देते हैं। Enter CTA call to action में हम डाल देते हैं बुकस, ठीक है, बुक now, और थोड़ा सा और सेक्शन रहेगा अगर आप चाहो तो। देखो बुक now ये बटन आ गया, ये इस टाइप से आ गया। अब हम इसको लॉन्च कैंपेन पे क्लिक करते हैं। सो ये मैंने ऐड बना दी है। अब ये ऐड सबसे पहले अप्रूवल के लिए जाएगी। अभी मैंने इसको इनएक्टिव रखा हुआ है क्योंकि जैसे ही मैं पेमेंट ऐड करूंगा then ये जाएगी। देख सकते हैं ये payment detail must be added, तो पहले मैं पेमेंट डिटेल ऐड करनी होगी। ये मेरा डेमो का अकाउंट है, इसीलिए इस अकाउंट में अपना मेन पेमेंट अकाउंट में लिंक नहीं करता हूँ, इसीलिए इसको भी मैं लाइक इनएक्टिव ही रखता हूँ। स्टार्ट डेट एंड डेट है, ये बजट है, तो कुछ टाइम में जैसे ही आपकी एड अप्रूव के लिए चली जाएगी then आपकी एड रन होना स्टार्ट हो जाएगी। अब आपको क्या करना है, अब आपको पेमेंट ऐड करना है और अपनी एड रिव्यू में भेजनी है। जैसे रिव्यू में से आएगी वो एक दिन अप्रॉक्स लगता है उसको, तो आपकी एड रन होना स्टार्ट हो जाएगी। अब देखो नेटिव एड क्यों पावरफुल है। एक्चुअली नेटिव एड हमारी टारगेटेड ऑडियंस तक पहुंचती है। जब हम यहाँ पे एडवांस ऑडियंस सेटिंग लेते हैं और जब लाइक आपकी ऑडियंस है फिटनेस रिलेटेड और वो कहीं ना कहीं फिटनेस का ब्लॉग पढ़ती है और टॉप वेबसाइट्स पे पढ़ती है जहाँ पे native ads आती है, तो आपकी एड उनको शो होती है। और जब आपकी एड उनको शो होती है then कहीं ना कहीं सबसे ज्यादा प्रॉफिट आपको ही होता है, क्योंकि वो लोग कहीं ना कहीं आपकी एड को देखकर क्लिक करते हैं और आपके लैंडिंग पेज पर जाते हैं एंड then वहां से प्रोडक्ट परचेस कर लेते हैं। सो नेटिव एड बहुत इंपॉर्टेंट एड है। और इस वीडियो को एंड करने से पहले बता दूं कि ये पूरा प्रोसीजर आप भी फॉलो कर सकते हो और अपना एक अच्छा नेटिव एड बना सकते हैं एंड then वहां से कन्वर्जन ला सकते हैं। और अगर किसी को हमसे एफिलिएट मार्केटिंग लाइव क्लासेस में सीखनी है तो नीचे दिए गए WhatsApp नंबर पर आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, अपनी लाइव क्लास की पूरी डिटेल WhatsApp पर प्रोवाइड कर देंगे। सो आज की वीडियो इतनी रखते हैं। I hope आपको नेटिव एड समझ में आया होगा और नेटिव एड की वीडियो अच्छी लगी हो। सो गाइस आज की वीडियो इतनी रखते हैं। Thank you guys, thank you watching this video.